प्रेंदर जी स्वाकत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार सर इर में बात होता हो एक हकी ह będziemy बात की जी बात हो रही है जैहिन आपका स्वागत है आपका honestly रृत्मूज कर गुरुजी जहीं आपका स्वोगत है बताएए क्या सवाल है क्वारु बोलेशों एक तो ये सेफ़ बाई was गुरुड जो सवाल कियाज है मैं शुर्द झाला आ, में था काया नमक हे रला है? काला नमक यह भी रीजिवाय था? Maharशनली नमक आपको के वारे मत 250 था भीज़ पातनों सु था? कर भाशे के काया दिनने बना है? मैं एक पॉछ रहना है? फीक है कि इस खार झार श्यक्ता टूoter वार्च कर संब और सभे सदूत इसमें आपनू गुआ हो, तो इसकता है कि अजार थिर्क पंगएंप तीस के बनाना हो जी भंदा मु कद को जा गार शकता cripple अजी न दे οरा जा집े था मुट है के हैं जाए ये सवाल अगुरू जी और एक ये है कि ये गुलाब जल और फिट्करी का आपने कल जो बताय था नुसका ये पर शाम को जो बताय था एक इसके बारे हम पूछाएं ज़ी ज़ी तीक है उच्छा देगे तामा नहीं मिला सकते सिरके में तामा नहीं मिला सकते वो खतरनाक रेक्शन करता है और तामा दरसल जहरीला होता है इसको बस किसी भी एसिड वे यानि ना नमक डाल सकते हैं इसमें ना कुछ और ऐसा एसिड तामा उससे रेक्ट करके जो लिक्विड बनाता है वो जहरीला होता है तो तामा तो बिलकुल नहीं डाल सकते हैं और क्या पूछा है नमक के बारे मैंने आपको बता देकिन नमक याद तो बहुत होते हैं लेकिन मैंने कभी ये नमक नहीं बता है मैं हमेशा नमक जैतुन की सिफारिश करता हूँ नमक जैतुन आप लिख ले नमक जैतुन असली ले ये स्वाद में नमकी नहीं होता इसकी पहचान है देखने हैं बिल्कुल नमक जैसा होता है एक चुटकी दिन में एक बार ये दो बार इसे इस्तिमाल कर सकते हैं माता जी को लेके सवा तक कर भाश्य उनका बाहर आ गया था हाँ तो उनके लिए मैंने बताया था मुझे याद है कि गौन चिल्गोजा चिल्गोजे का गौन चिल्गोजा एक ड्राइफूट है जो जितने दिनिया में ड्राइफूट है उनमें सबसे महंगा आता है और उसका गौन उससे भी महंगा आता है लेकिन 10-20 रुपे रोज की दवा से जाधा नहीं होता है बस एक चुटकी गौन चिल्गोजा उन्हें खिलाए और एक चुटकी खाने का सोडा जो मीठा सोडा के लाता है दो गिलास पानी मिला के यह पानी पिला दिया करें आपकी माता जी के मेडम नमस्ते भाईजान स्लाव अलेकम जै जैहिन स्वागत है भाई आपका भाईजान मैं रविशंगर मिश्रा बोड़ रहा हूं एक भूदपूर सहीनिक हूं जी जी इस्तगबाल है आपका स्वागत है भाईजान मैं आपसे 2019 से जुड़ा हूँ आपके कंपनी से और आ लोगों को वो निश्कर भी बताता हूं और आपके कंपनी से दवा बुला करके भी देता हूं इसमें हमारी यो बहन रेखा है 36 नमबर कितने लोगों को फाइदा पहुचा होगा आपने कम से कम से कम भाईजान दर्स बार आजमी ठीक होके हो गए अच्छा बहुत बहुत शुक्रिया आपने लोगों की सेवा की अपना नमबर लिखवाना फोन काटना नहीं हमारे मीडिया कर्मी आपका नमबर लिखेंगे बात होने के बाद काट ये नहीं तो हमारे मीडिया कर्मी आप से संपर्क करेंगे आपका इंटर्यू और सब नमक शिवरंजनी और नमक जैतून और नमक कलोंजी यह तीनों चीज़े एक सा काम करती है जहां नमक जैतून की जरूरत पड़े अगले कॉलर हैं हमारे साथ बात कर लेते हैं हर्याडा से है निर्मला जी स्वागत है आपका मैंजी नमसकार में जी नमसकार मैं नमसकार भ्ाइब साथ सम्लाम जी जैहिए स्वागत ऑमारी वेंगना का अश्मोम्स वह उससोद शाखे में डर्द रहता है और आंखे भारी बारी पन उपन रहता है अंग को में ओसरे अथे तो ज्यादा बनता है सर जाथ में खाना खाटी हूं तो मेरे कोना खटी डिकार आ रहती है और खाना हजम ने होता है सर ठीक है जदिके बच्चे को अगर नजला वगेरा रहता है और नजला हुआ खासी हुई बलगम हुआ और उसके कोई दवा ले ली एंटी एलर्जिक तो वो सब कुछ सुखा देती है नसों में बलगम को सुखा देती है तो अगर ऐसा होता है तो बल गम निकालने की दवाएं कफ निकालने की दवाएं डॉक्टर से ले अपने जिससे आप इलाज कराते है तो वो निकलते हैं आपका बच्चा तंदरुस हो सकता है और इनका सवाल, पित जादा बनता है, पित जादा बनता है, एसलिटी कब्स, तो दीके बहुत अच्छा है उसका है, सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, मेथी का दाना, एक बार और बोलता हूँ, आप लिख लें, सौफ, सौगिराम, सौट, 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 जीरा, अजवाइन, सौसोगिराम, और धनिया, और मेथी का दाना, सौसोगिराम, इन सब को पौडर बना के घर में रखा करिए, किसी को भी आजिरात को दुरूत पड़े, तो बड़ा काम आता है, और एक आता है, नमक जैतुन, ये अलग टाइप का नमक है, देखने में नमक जैसा, लेकिन स्वाद में नमकी नहीं होता, एक चुटकी नमक जैतुन, दो गिलास पानी में मिलाना, और इस पानी से, आप ये जो छे चीजों का पाउडर बनाया है, इसको खा कर पानी पी लें, बस दिन में एक बार, बहुत ही जी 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 रादा सौमी, जी जी में धीपा बोल लहीं हूँ, जी जी में धीपा बोल लहीं हूँ, ये दो सवाल नहीं दी, प्लीस आप अच्छे से लिख लीजिए, बिलकुटू मेरे एक जी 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 के स्वी लिए सवाल है, क्योंकि मैं उनको किसी कोई नुसके बताती रहती है, तो बहुत भाइदे करते हैं, तो वो बोल ले थे मेरे लिए भी पूछना, तो उसकी एज है 51 और उनको 15 सालों से शुगर है, लेकिन अब उसको जैसे सुबह होते हैं, तो एक दम इसनी पी एह होती है, शरीम मे बहुत प्रषूरी महसूस होती है, और वजन है उसका ATH, उनको शुगर है, तो वो बोल ले थे मेरे लिए पूछना कि मैं जैसे सुबह लोगता हूँ, तो बहुत पी रहा होती है शरीम में, और अधा बहुत लगता हुआ है, तो वो अर दूसरा ना उस प्रेग्नेंज बहू के बारे में पूछूंगी तो उसका न भी आठ्वा महीना चल रहा है तो वह बोलही थी जैसे नार्मलो डिलेवडी है उसको बोहु बहुत ब्हुत बननी रहती है ठीक हैं और तो बहुत चीकती और बहुत सर्थी बनी रहती है और बोले ही ती दीदी मेरे लिए पूछना की नॉर्मल डिलेवरी कैसे होगी तो मैं उसको अपना हूं में का ठीक है मैं पूछ के बता रही हैं उने सर्थे पहले भी बहुत उनको फाइदे हुए हैं तो वह बहुत दिन से बोलने हैं पेड़े को जी आप तो बहुत अच्छे हैं हमारे वीवर्स में से हैं आपकी बहु को भी मुझे मालूम है कि उनको रिसाव शुरू हो गया था ब्लीडिंग शुरू हो गई थी पिर आपने मुझ से नुसका पूचा था डॉक्टर ने मना कर दिया था नहीं हो सकता पिर मैंने नुसका बताया था फिर वह बच्ची जार करना उसको और कोशिश करें नौर्मल डिलिवरी हो अब जो नवा महीना लगेगा तो इस बच्ची से सब वो काम कराई जो नौकरों से कराते हैं आप यानि जाड़ पहुंचा लगवाना बच्ची को शायद बुरा ना लगे क्योंकि वो वो भी मुझे जरूर प्रेम क चाहिए आपके हां नौकर चाकर हों मशीने हों धोने की लेकिन उससे कराईए जितना भी उससे हो सके तो यह दो काम कराने शुरू कर दिए उससे और जब जो डेट डाक्टर ने दी हो उसकी उस डेट पर उसको जो बेकार सा गुल नजर आता ना काला सा पुराना सा बकवा ऐसे पचास गिराम खिलाना फिर अगले दिन पचास गिराम या सो गिराम खा ले किसी तरह और खूप पानी पिए आपकी बच्ची को बहुत नौर्मल डिलिवरी हो सकती है और जीजा जी के लिए देखिए आपको तो पता ही है अगर दर्द है तो गौंसिया देना है आदा पानी जरूर्ब पिए करें और यह तो कौन जामुन आपको पता है बहुत असरदार है एक एक चुठकी दो बार दिया करें आदे से पहले देना बहतर है एक चुठकी से जाहदा ना दे दो बार से जाहदा ना दे तो उनको भी फायदा होना मुमकिन है उतन तन हजी अगत है आपका नमस्कार नमस्कार सर जय भारत नकीन साय जय हिन जय भीम और आपकी भी जय रतन रतन वालों की भी जय रंगीला की भी जय रतन की भी मेरा मिजाज सारीडिक मिजाज सर्द है साय ठीक है साय और लोगों का विचार है कि मेरा मिजाज घर्म है लेकिन मैं ये भी बताता हूँ जब आप देखते कोई शुरुता की बात पर कोई लिसनस की बात पर आप जब भावुक होते हैं तो मैं भी भावुक हो जाता हूँ मेरे भी आथे भर आती है मैं कोई धारवाई देखता हूँ तो कोई ऐसा चनाता कोई फिल्म देखता हूँ ऐसा चनाता कोई फिल्म देखता हूँ ऐसा चनाता मेरी आथे बार बार भर आती है मैं नहीं जानता कि मेरा असल में मिजाज क्या है सारी जीत मिजाज तो सर्द यह जानता हूँ मुझे तकलीफ होती है थोड़ी बहुत सर्दी वगरा दोस्तों को यह आशा रहता है मुझसे कि मैं उनके हर बात पर जी हुजुरू करूँ कोई भी गलत बात हो तो मैं उसमें हां मिलाओं लेकिन मेरा वो मिजाज उस समय घर्म हो जाता है मैं मुझे ठीक सामने हूँ उनके चेहरी सामने हूँ जो तुक मैं कह देता हूँ कि नहीं यह गलत है और यह तो अब जावेद बता चुका हूँ कि मैं भावुक हूं अंदर से तो यह मॉसम चेंज हो रहा है सर मैंने उनका लिशोडा और अल्पी और पीपर इसका डेल सो के रेशियो से बनाया हुआ है मैं खुद के लिए बनाया हूँ और शुरू भी कर सकाूँ शूरू ब पर 25 बनाया हूं और दूसरा प्रसने से मेरा एक हवीज है बच्पन का जी वो थोड़ा सा योन शक्ति वो कहरा आज ही फोना आजा रहा है बोला कुछ कम हो रहा है तो उसके बारे में कुछ बताईएगा हाँ देखिए मिजज जो है इनसान का वो उस चीज पर निर भर है कि अगर आप को नजला खासी बलगम चीके अक्सर आती है और जल्दी आप किसी रोग में गरस्त हो जाते हैं तो आप सर्द मिजज है चाहे गुस्सा आपको कितना ही आता हो तो गुस्से से मिजज का कोई तालुक नहीं है और समझ लिजए कि आपको बार बार बलगम खासी चीके रहती है तो आप थंडे मिजज के हैं और आपके अंदर इम्यूनिटी यानि रोग पिरती रोधक शम तक कम है ये तैशुदा बाते युनानी और आइरवेद की और वो मिजज का अगर बात करें जो भावक होने वाली बात है तो उस मिजज में आप मुझ जैसे हैं समझे ये हमारी दोनों चीज़े मिलती है इसलिए हम एक दूसरे को पसंद करते हैं तो वो मेरा भी हाल है कि मैं बिल्कु जवान था फ से मेरे चारो तरफ लड़कीं बैठीनी थी और मैं अकेला और वो जो सीन आया जजबाती सीन तो मैं तो इतने बुरी तरह रो रहा था और वो सब लड़की मुझ पहास रही थी तो ये हमारा मिजज है आपका और हमारा मिजज मिलता हुआ है ये बहुत पसंद किया जाता है भगवान की तरफ से रोने वाली आँख को भगवान बहुत पसंद करता है और यही आँख अगर अपने रब के आगे रोए है बहुत जो चाहो भगवान से मनवा लो और अगर वक्त ऐसा हो के रात के बारा बज़े के बात का जब सब सो चुके हो और आप उटके सजदे में उससे कुछ जो बाते करूबे तो उसकी सरगोशियां भगवान के हाँ होती है जो आप यहां बोलते हो वहां सुनाई देता है याद रखे हैं यह वो वक्त है जब आप अपने रब से सब कुछ मनवा सकते हो और खुद्दार होना बहुत अच्छी बात है अगर कोई चापलूसी करना चाहे तो यह मिजज नहीं है आपका आप नहीं कर सकते हैं अब मर जाएंगे चापलूसी नहीं करेंगे और रिक्षेर याद आ रहा है कि नाज है नाज है अपनी कच कुलाही पर कच कुला कहते हैं पहले कुला बानते थे ना ऐसे तो वो थोड़ा टेड़ा होता था तो उसका एक मतलब होता था कि मैं चापलूस नहीं हूँ जो कुब जाना कुबूल है लेकिन मिनते ना खुदा कुबूल नहीं मेरे खाल से इनके सब सवालों के जवाब दे दी मैं एक सवाल रहे गया है उन्नाव लिसोड़ा अलसी वाले एक नुसका बनाया है नोने जी वो आप इस्तमाल कर सकते हैं इस्तमाल करिए किसी को देना हो त इस्तमाल करने लगाता है चार-पाँच महीन है पिर आपका मज़ाज मौत दिल या गरम हो चाएगा और आप पिर सदीक के या इन रोगों से जल्दी गरस्त नहीं हुआ करेंगे बलकुर